मैं तो इतना डर गई थी, खुदा ना खास्ता आपको कुछ हो जाता तो मेरा क्या बनता।
हल्का सा दर्द उठा था, तुम तो खामखा घबरा जाते। अपना दिल मजबूत करो, पता नहीं आके तुम्हें क्या क्या देखना पड़े।
खुदा खैर करे, क्यों ऐसी खौफनाक बातें कर रहे हैं आप? मत करें इस तरह से, मैं पहले ही ना डरी हुई हूँ।
क्यों रो रो के हलकान हो जा रही हो तुम? अच्छा, मुझे थोड़ी देर के लिए तन्हा छोड़ जाओ, घर देखो, किचन देखो, मुझे तन्हा छोड़।
दर्द तेरा हम दिल में छुपा के कैसे जिएंगे बता, हाँ कैसे जिएंगे बता। उस बेवफा से दिल को लगा के हमको मिला भी है क्या, हाँ हमको मिला भी है क्या। ये जुनून बेखुदी बन गई आशिकी, ये जुनून बेखुदी बन गई आशिकी, तूने दी है ये कैसी सजा।
वैसे मान गया हूँ तुम्हारी बर्दाश्त। जितनी इंसल्ट मैं तुम्हारी करता हूँ, कोई और होती तो मुझ पर लानत भेजकर भाग चुकी होती।
मुझे तो लगता है वो साइको केस है। हमारे घर में खड़े होकर तुम पे हाथ उठाने की जुर्रत कैसे हुई उसकी?
टूटा ये दिल जाए जहाँ, मिलना है गम मुझको वहाँ। तन्हा थे हम तन्हा रहे, लौटा नहीं।
दर्द तो मुझे भी होता है। जब भी मैं तुम्हारी उस पुरानी आशिकी के बारे में सोचता हूँ बहुत दर्द होता है। मैंने सब अपनी आंखों से देखा है, इन्हीं आंखों से। वो तुम लोगों की करीबियां, वो बेताबियां, तुम पास रहे, सब देखा है मैंने।
बन गई आशिकी, ये जुनून बेखुदी बन गई आशिकी, तूने दी है ये कैसी सजा।
हो गया ड्रामे खत्म। जरा मेरे लिए एक कप चाय तो बना दो फौरन।
तबीयत ठीक नहीं है मेरी, खुद बता दो।
अरे क्या हो गया भाई, आवाज नहीं आ रही, क्या कह रहा हूँ? तुम्हें क्या हुआ है? हाँ, बुखार हो रहा है? सारा मूड खराब कर दिया। ये नहीं मुसीबत आ गई। लेट जाओ भाई, देख लूंगा खुद ही।
टूटा ये दिल जाए जहाँ, मिलना है गम मुझको वहाँ। तन्हा थे हम तन्हा रहे, लौटा नहीं मेरा मेहरबान। रब की कसम तेरे हैं हम, सुनता नहीं वो ज़ालिमा।
गई थी, सूखे मुंह भी आ गई और लेकर भी पुरानी गाड़ी आ गई। हाँ ये हाल है तुम्हारा, बड़ी बनती हो तुम।
इस घर में किसी को शुक्र अदा करना तो आता नहीं है। क्या खराबी है उस गाड़ी के अंदर? नई से भी ज्यादा नई लगती है वो गाड़ी। इस घर में किसी को इस गाड़ी की कीमत पता है? तीन बार भी पैदा होके मर जाऊंगा ना, फिर भी मेरा बाप मुझे नहीं खरीद के दे सकता।
हाय हाय, देखा तुमने, मैंने कहा था क़यामत की निशानी, बाप को ताने दे रहा है।
ये बात सुन नदीदे, पुरानी गाड़ी पे ही तेरा दिल ललचा गया। तुझे बड़ी पसंद है, कबाड़ी है, पुरानी चीज है, सेकंड हैंड।
हो गए ताने खत्म, ये भी और देने। मैं तुम्हें ताने देने के अलावा कुछ और नहीं आता। अंदर जाके देख लेना उसको, नवाबजादी बीमार होकर पड़ गई है।
इश्क में तू डूबा हुआ है, देखूं मैं मैं नहीं देख रही।
अरे मुलाजमा समझा हुआ उसने तुम्हें।
इतना वक्त नहीं है मेरे पास, जा रहा हूँ मैं, नई गाड़ी आई है ना, जा रहा हूँ जरा धुलवाने शुलवाने, जरा शशके तो लूँ उसके, साफ सुथरे करा के चलाऊंगा, देख लेना जाके खुदा के लिए।
पुरानी गाड़ी को नई गाड़ी कह रहा है, पागल तो नहीं हो गया?
अच्छा मौका है रानिया को डॉक्टर के पास ले जाने के लिए, बहाने बहाने से अपना एक गेम भी खेल सकती हूँ।
अम्मा तुम फिक्र ही क्यों करती हो, मैं देख के आ जाती हूँ।
पापड़ी वापड़ी कोई डाली नहीं ना, प्याज डाली, कुछ मजे नहीं आ रहा कम।
क्या खाओगे और?
अरे पापड़ी वापड़ी को डाल के देती ना।
इस दुनिया में बाज लोग ऐसे भी होते हैं जो बहुत सी चीजें जस्ट फॉर फन कर देते हैं।
मैं चाहती हूँ कि हम एक ऐसा घर बनाएं जहाँ मोहब्बत ही मोहब्बत हो।
रहे फिक्र बस यही,
मेरी आंखें सिर्फ आपको देखें,
तेरा जिक्र जिंदगी,
और आपके लिए वाहिद मैं ही महवर हूँ।
कहते हैं कि शादी उससे करनी चाहिए जो तुमसे मोहब्बत करे, बड़े फायदे होते हैं। जिंदगी भर इंसान लाड उठवाता रहता है। तुम्हारी चाय में टेस्ट की वैसे ही कमी है जैसे तुम में ब्यूटी की।
ऐसा क्यों कर रहे हैं आप मेरे साथ?
अगर मेरे साथ जाना है तो ड्रेस चेंज करो।
तुम्हें क्या लगता है बेवकूफ है?
I'm sorry. कमबख्त मोहब्बत इंसान को आसपास से ऐसे जकड़ लेती है जैसे अमर बेल, और जान जाने तक जान नहीं छोड़ती।
माने ना माने ना दिल, माने ना माने दिल के तू मेरा नहीं।
सही, लौकी भी डाल दें, लौकी डालें, ये धनिया भी है।
ओए बबलू क्या कर रहा है? गाड़ी को हाथ लगा रहा है, जबान लगा रहा है, छोड़ूंगा नहीं मैं तुझे।
क्या हो गया दानिश, पागल तो नहीं हो गए? अरे कार ही तो आई है, कौन सा मलका बरतानिया का ताज आ गया है तुम्हारे पास जो इतने नखरे दिखा रहे हो? अरे बच्चे को मारा तुमने, टूट थोड़ी जाएगी तुम्हारी कार।
अरे ओ खाला, जब तुम्हारा शौहर लेकर आएगा ना गाड़ी तो उसको हाथ मुंह कान नाक जबान भी लगा देना भले, मुझे क्या भाई, मेरी गाड़ी को कोई हाथ लगा ना बुरा लग जाएगा मुझे, बहुत बुरा होगा फिर तुम्हारे बच्चे के साथ।
लो भाई लो, आप लोगों के तो मिजाज ही बदल गए। अमीर बहू क्या लाए हो कि आंखें आसमान पे चढ़ा ली है तुम लोगों ने। और ये नवाब, तुम बताओ, मेरे घर पर आती थी ना, आटा दे दो, चीनी दे दो, चावल दे दो। अरे चीनी इतनी महंगी होने के बावजूद कटोरे भर भर के ले जाती थी, और आज तुम
ए, क्या क्या बकवास की जा रही है? चल हट भाग, दिमाग खराब हो गया है। हमारे दिन क्या बदल गए, जल रहे हैं हमसे। वो वक्त ना भूल जब तेरी बेटी आगे कपड़े भिखारियों की तरह मांग के लेके जाती थी, शादी में पहनने के कपड़े नहीं है, कपड़े तो दे दो, कभी दुपट्टा दे दो, कभी कुछ दे दो। खबरदार अगर हमसे जलने की कोशिश की तो।
अरे कौन चलता है तुम्हारी इस गाड़ी पर? और ये गाड़ी तुम लोगों की नहीं है, ये तो दानिश के ससुर की मेहरबानी है। आई बात समझ में?
मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू है, खुद को नहीं मिला ना इसलिए जल रहे हो, पता है सब। निकला से, हट हट।
अरे जाओ जाओ, तुम्हारी असलियत सबको पता है।
अब चल, बढ़िया आई कहीं से, अमीरिया लेकर खा जाती है, बकवास करिए आगे से, ठीक है?
निकलो यहाँ से, दिमाग खराब करते हो, बच्चे को मारा है, कर्जा लेकर बैठी है मेरा। अरे आपको क्या पता, जाहिल लोग कहीं के, और दूसरों को बोलते हैं।
लो, अब दानिश फोन पे फोन कर रहा है। पहले जब तुम बीमार थी तो तुम्हें उसने अकेला छोड़ दिया, और अब तुम्हारी हमदर्दी समेटने के लिए तुम्हें बार बार फोन कर रहा है, बात करना चाहता है तुमसे। लो कर लो।
नहीं, मुझे कोई बात नहीं करनी।
नहीं करनी? ओके, मैं फिर उसे मैसेज कर देती हूँ कि वो तुमसे बात नहीं करना चाहती।
तुम करना क्या चाह रही हो? डॉक्टर से अपॉइंटमेंट क्यों नहीं ली अभी तक?
सब्र करो, अभी सब बताती हूँ। तुम्हारा डॉक्टर बस आने ही वाला होगा। वो देखिए, डॉक्टर साहब आ गए।
इधर आ।
ठीक है।
बशीर तुम जरा यहाँ से जाओ, मुझे साहब से बात करनी।
हाँ जी। अरे आज तो बहुत खुश नजर आ रही हैं, क्या हुआ?
जी निहाल, आज मैं बहुत खुश हूँ। आपको पता है कितने अरसे के बाद मैंने अपने बेटे के चेहरे पर मुस्कुराहट देखी है, और आज वो अपने दोस्तों के साथ बाहर भी निकला है।
अरे वाह, तो ये चेंज आई कैसे?
सना ने किया, उसने इसकी इमोशनल थेरेपी की है और दोस्तों के साथ भी बाहर जाने के लिए उसी ने रजामंद किया है।
तो ये सना फिर से आने लगी है?
हाँ, वो तो काफी दिन से आ रही है। पहले तो हमजा ने उससे बदतमीजी करके अपने कमरे से बाहर निकाल दिया था ना, तो मुझे लगता है कि या तो फिर हमजा ने अपना इरादा बदल दिया है या फिर सना अपने इरादे में बहुत मजबूत हो गई है।
फिर तो आपको उस लड़की का जाके शुक्रिया अदा करना चाहिए। बल्कि मैं तो कहूंगा कि आप उसके लिए कोई अच्छा सा प्रेजेंट ले जाएं, खुश हो जाएगी बच्ची।
मैंने सोच लिया है कि मैं उसके लिए क्या लेकर जाऊंगी।
क्या लेकर जाएंगे?
अंगूठी लेकर जाऊंगी और मंगनी तय कर कर आऊंगी।
अरे कैसी बातें कर रही हैं आप, डायरेक्ट मंगनी? ये नहीं कि जिन्होंने उसको पैदा किया उनसे तो पूछ लें, लड़की से पूछ लें, अपने लड़के से पूछ लें। आप झट मंगनी पट ब्याह वाले चक्कर में पड़ गई हैं, क्यों?
आप क्यों परेशान हो रहे हैं? मैं तरीके से बात करूंगी उनसे, और मुझे यकीन है कि नवाब और आपा इस रिश्ते से इनकार कर ही नहीं सकती। अच्छा आप मुझे एक बात बताएं, उनकी लॉटरी नहीं निकल आएगी? इतना हैंडसम और अमीर दामाद उन्हें और कहाँ मिलेगा?
ये मत भूलिए, आपके इस हैंडसम बच्चे के साथ अब एक माजूरी चिपक चुकी है, वो पहले वाली बात नहीं है।
निहाल, मैं बहुत सोच समझ कर फैसला कर रही हूँ।
हम्म।
सना जैसी लड़की ही हमजा को संभाल सकती है, जो चार लाते खाने के बाद भी मुस्कुराती हुई आ जाए उससे मिलने के लिए।
अजीब। खैर ये लो, आज की खुशी के इस मौके पर एक खुश शक्ल फूल आपके लिए।
ओ
आई भाई, हेलो, इधर आ जाओ।
तुम यहाँ कैसे?
तुम्हारा पीछा करते हुए।
क्यों कर रहे हो मेरा पीछा? कुछ बाकी नहीं रहा है।
यूं कहो कि तुमने मेरे लिए छोड़ा है क्या? बिल्कुल बर्बाद कर दिया है तुमने मुझे। मेरा दिल, मेरी जिंदगी, सब कुछ मफलूज हो गया इस बाजू की तरह।
जो हुआ वो बहुत बुरा हुआ है। मैं बदल नहीं सकती उसे, लेकिन कुछ कर भी नहीं सकती।
तुम्हें सबकी फिक्र है ना, अपनी फिक्र है तुम, सवाए मेरे।
क्यों की तुमने मुझसे बेवफाई? बोलो बोलो रानी, क्यों? उससे जब तुमने मुझसे वादा किया कि तुम आओगी तो क्यों नहीं आई? जानती हो तुम्हारा मैं कब तक इंतजार करता रहा।
मिर्ज़ा होश में आ जाओ, क्यों तमाशा कर रहे हो? कुछ नहीं हो सकता।
एक नहीं सुनूंगा मैं तुम्हारे, मेरे तमाम सवालों का जवाब देना होगा तुम्हें। अरे बनता है तमाशा तो बने।
तुम्हारे सवालों का बस एक ही जवाब है कि मैं मैं मजबूर थी।
स्टॉप it Rania, मत दो अपनी बेवफाई को मजबूरी का नाम। You know what, तुम्हें सिर्फ दिलों के साथ खेलना आता है।
अरे मत मारी गई है क्या? पागल हो गई है? अकल चरने के लिए गई है घास? अहमक लड़की कर रही है बिल्कुल। अरे तू ये नहीं सोचती कि तू अपने पाँव पे खुद को लाड़ी मार रही है? हैं? चल बस कर, हमजा को फौरन वापस भेज और घर वापस आ।
रानिया को मजा चखाने का इससे अच्छा मौका दोबारा कभी नहीं मिलेगा। सोचे जब दानिश हमजा और रानिया को एक साथ देखेगा ना, जो रही सही मोहब्बत है ना, वो भी खत्म हो जाएगी। बिल्कुल पागल है।
कर है बिल्कुल।
अरे
तू ये क्यों नहीं सोचती कि अगर दानिश और हमजा आपस में उलझेंगे तो सिर्फ रानिया की जिंदगी बर्बाद नहीं होगी, हमारे प्लान का क्या, वो बर्बाद नहीं होगा?
अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। मगर अब दानिश को कैसे मना करूं?
अरे कोई भी बहाना कर दे, उसका दिमाग कहाँ चलता है इन मामलात में। बस उसको घर भेज हमजा को, तू घर वापस आ जल्दी से, दिमाग ठीक करूं मैं। पागल है बिल्कुल। चल।
क्या करूं?
कहाँ है वो? छोड़ूंगा नहीं मैं आज, उसे जिंदा काट दूंगा।
आराम से रिलैक्स हो जाओ। अब तुम तो बहुत जल्दी आ गए, लेकिन मैं तो मजाक कर रही थी, इतना टाइम लग रहा था तो मैंने सोचा कि मैं मजाक कर लूं।
दिमाग सही है तुम्हारा? ये रानिया कहाँ है?
फिर भी इतना चिल्लाने की क्या जरूरत है? पागल पागल तो नहीं हो गया?
वो वेटिंग पर है अभी, उसका नंबर बस आने ही वाला होगा। अब तुम आ ही गए हो तो थोड़ी देर और रुक जाओ, मैं गाड़ी में चलूंगी तुम्हारे साथ वापस। रिक्शे में ना मुझे बिल्कुल मजा नहीं आता।
बिल्कुल मजा नहीं आता। औकात देखिए अपनी, रिक्शे से आई थी, रिक्शे में ही जाना।
औकात तो तुम्हारी भी नहीं थी गाड़ी की वैसे, लेकिन मिल गई ना।
पहले मुझे सिर्फ शक था, लेकिन सलमान की बात से पूरा यकीन हो गया कि सलमान को गोली लगने की जिम्मेदार तुम हो, तुम हो, तुम हो, तुम हो।
मैं आंटी परेशान हैं क्योंकि वो सलमान की माँ है, लेकिन आप इतनी परेशान क्यों हैं सलमान की गोली लगने पर लगने पर?
For God's sake, Hamza, जाने दो मुझे।
रुको, मैंने कहा ना तुमसे कि चला जाऊंगा मैं यहां से, लेकिन मुझे अपने एक एक सवाल का जवाब चाहिए। अरे यहां से क्या, इस दुनिया से चला जाऊंगा, लेकिन मुझे मेरे सवालों का जवाब चाहिए।
हमजा,
मेरी मौत के ख्याल से अगर इतना परेशान हो गई हो तुम, तो क्यों की दानिश से शादी? बोलो।
हमजा रहम करो मुझ पर, सना भी मेरे साथ है।
रानिया, अगर तुम आज यहां से हिली ना तो पहले मैं तुम्हें गोली मारूंगा और फिर खुद को। Do you get that? आज आर या पार, आज फैसले का दिन है।
कैसा फैसला?
तुम्हारी दानिश से तलाक या मेरी मौत।
शूट करना है कर दो, अगर अब मर कर भी तुम्हारी नहीं हो सकती।
क्यों प्यार करने लगी उससे? उस फरेबी घटिया शख्स से क्या मोहब्बत हो गई है तुम्हें?
जो समझना है समझ लो, लेकिन इतना जान लो कि अब कुछ नहीं हो सकता।
ये तुम कहोगी मुझे, जो मेरे बिना सांस नहीं लेती।
भूल जाओ पुरानी बातें, अब पहले जैसा कुछ भी नहीं है।
इतना आसान है तुम्हारे लिए ये कहना। तुम औरतें होती ही बेवफा।
टूटा ये दिल जाए जहाँ, मिलना है गम मुझको वहाँ। तन्हा थे हम तन्हा रहे, लौटा नहीं मेरा मेहरबान। रब की कसम तेरे हैं हम, सुनता नहीं वो ज़ालिमा।
ये जुनून बेखुदी बन गई आशिकी, ये जुनून बेखुदी बन गई आशिकी, तूने दी है ये कैसी सजा।
बहुत अफसोस हुआ। मैं तो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि आप लोग मुझसे दुश्मनी में मेरी बेटी को बर्बाद कर दें।
क्या बर्बाद? कौन सा बर्बाद? क्या बातें कर रही हो तुम? अपने मियाँ के साथ, अपनी ननंद के साथ खैर से वो शॉपिंग पे गई है, घूमेगी फिरेगी, खाएगी पिएगी, है? बर्बाद लड़कियां क्या ऐसे शॉपिंग करती फिरती हैं, हैं?
बिल्कुल सही कह रही है ना बाप। भाई शॉपिंग करेंगी, खाएंगी पिएंगी, वो क्या होता है बुरगुर बुरगुर खापियाँ पिएंगी और क्या। तो समझदारी से काम लिया कर तू साजिदा, अगर तुझमें समझ हो तो, नहीं है तो भाई कहीं से उधार ले ले। हैं, जब नए नए जोड़े शादी होती है तो उनको कोई परेशानियां होती हैं, मुश्किलात पेश आती हैं। तुझे याद नहीं तुम दोनों ने, तुम्हारे बाप ने और तुमने कैसे मेरा जीना हराम कर रखा था? हैं?
मैं उस वक्त छोटी थी अम्मा, और मुझे सच बोलने की बीमारी थी। मुझे ये थोड़ी पता था तब कि मेरे सच की सजा मेरी बेटी को भुगतना पड़ेगी। देखिए मैं हाथ जोड़ती हूँ, खुदारा मेरी बेटी को आजाद कर दें। आपको जो चाहिए ले ले, गाड़ी, पैसा, जो कहते हैं मैं ला के देने को तैयार हूँ। मेरी बेटी को आजाद कर दें।
जलील कर लो हमें, हकीर समझ लो हमें साजदा, मट्टी पलीत कर दो हमारी। तुम तुम पे ही तो पड़ी है रानिया। कुछ भी कर लो, अपना कलेजा निकाल के रख दो उसके लिए, वो बच्ची खुश नहीं होके देती। तुमने क्या नफरत बोई है उसके दिल में हमारे लिए, हम तो उसको ला के पछताए। मुझे बताओ, मुझे बताओ वो कौन सा ऐसा रिश्ता है, कौन से ऐसे मियाँ बीवी हैं जिनके दरमियान झगड़े नहीं होते? भाई होते, लेकिन अगर हर झगड़े में मैके वाले ऐसे उछल उछल के आते रहेंगे और आकर हर बात बात पे कहते रहेंगे तलाक दे दो, तलाक दे दो, तो क्या ऐसे घर बसते क्यों अम्मा?
हाँ बिल्कुल सही कह रही है ना बाप, हमेशा सही बात करती है ये। लो और सुनो, क्या हमने उसको कैद करके रखा है, जंजीरों में बांध के रखा हुआ है, कमरे में बंद किया हुआ है हम लोगों ने, कैद खाना बनाया हुआ घर को। हैं? अरे भाई वो खुद यहाँ से नहीं जाती, जैसे किसी ने गोद से चिपका दिया उसको यहाँ पे, हिलती नहीं यहाँ से। जाहिर है इसका क्या मतलब है, खुशी होगी ना, तसल्ली रख तू, कुछ नहीं होगा।
मैं अच्छी तरह से जानती हूँ वो यहाँ क्यों रह रही है।
अरे क्या है तुम्हें, है? तुम पाल रही हो, ऐसे वहम नहीं पालते, अपना भी दिल खराब कर रही हो, हमारा भी। तुम चाय पियो ना, दूध पत्ती चीनी सब कुछ इतनी महंगी हो गई है, एक प्याली भी जाया हो ना बहुत तकलीफ होती है दिल को। पी लो, जाया जाएगी ना, पी लो।
पान खाएगी? पान पान दूं?
क्या हो गया तुम्हें? क्या ये चाय में पांडवों के खाएगी क्या?
है पान में डुबोने की क्या जरूरत है उसको, खाएगी बाद में, चाय के बाद।
आपके हस्बैंड आए हुए हैं तो प्लीज़ उन्हें भी बुला लीजिए।
नहीं, वो नहीं आए, वो बिजी हैं।
आप इनकी कौन है?
दोस्त आ, नंद।
ओके, तो फिर आप इनके घर पे बता दीजिए कि गुड न्यूज़ है, रानिया माँ बनने वाली हैं।
मुबारक हो भाई।
मिस रानिया, आप इतना परेशान क्यों हो रही हैं? ये तो बहुत खुशी की बात है। माँ बनना तो ब्लेसिंग होती है। अच्छा, मैं तुम्हें कुछ सप्लीमेंट लिख के दे रही हूँ और वो तुमने रेगुलर यूज़ करना है, तो मुझे बहुत वीक लग रही हो। जाते हुए अल्ट्रासाउंड की अपॉइंटमेंट लेते हुए जाना। अच्छा, नेक्स्ट टाइम आओ तो अपने हस्बैंड को साथ लेकर आना, क्योंकि माँ के बच्चे के साथ साथ हमें हस्बैंड से भी बात करनी ज़रूरी होती है। और प्लीज़ अपना बहुत सारा ख्याल रखना।
ठीक है, हम रखेंगे। मुबारक हो भाई, बहुत बहुत। तुम तो बड़ी छुपी रुस्तम निकले। चले चलो चलो चलो। चलो।
इसे देखते ही दिल पिघलने लगता है मेरा। क्यों कमजोर हो जाता हूँ? क्यों अपनी बर्बादी का हिसाब इससे नहीं ले सकता मैं? क्यों?
हमजा बेटा, तुम इतनी जल्दी क्यों आ गए?
जी वो मेरे दोस्त कह रहे थे कि वो खुद ही चक्कर लगा लेंगे मेरी तरफ।
अच्छा चलो अच्छा है तुम घर से बाहर तो निकले ना कम से कम। वो सना मुझे बता रही थी कि मैंने कहा है हमजा से कि सोशलाइज किया करे। देखो कितनी मुख्तलिफ लड़की है ना वो, अपने भाई की तरह मतलब ही नहीं है वो।
अम्मी मैं इस टॉपिक पर प्लीज बात नहीं करना चाहता।
I am sorry बेटा, मैं तो बस ये चाहती हूँ कि तुम जिंदगी की तरफ लौट आओ।
कोशिश कर रहा हूँ।
अच्छा, अगर तुम्हारे पास टाइम है तो हम सना की तरफ चलें?
मैं मैं बहुत थक गया हूँ, इस बारे में बाद में बात कर सकते हैं।
अच्छा ठीक है, तुम रेस्ट करो। कुछ भिजवाऊं तुम्हारे लिए मैं?
नहीं, मैं thank you.
साजिदा फोन क्यों नहीं अटेंड कर? कहाँ गई थी तुम? मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था।
मैं यहीं थी, बस वो मिसेस फयाज के यहाँ गई थी, बहुत दिनों से बुला रही थी तो सोचा मिला। अरे आपकी तो दवाई का टाइम हो गया। मैं
साजिदा रानिया के घर गई थी ना? जी वो मेरी तबीयत का तो नहीं बताया होगा ना तुमने?
कैसे बताती, वो घर पे होती तो तब ना। बकौल अम्मा की और नवाब की वो सना और दानिश के साथ शॉपिंग पे गई थी, लेकिन मुझे उनकी किसी बात का यकीन नहीं। पता नहीं किस हाल में रह रही है मेरी बच्ची।
अल्लाह पे छोड़ दो, सब ठीक हो जाए।
अल्लाह से तो अच्छे की उम्मीद है, लेकिन उसकी मखलूक से नहीं। पता नहीं कैसे गुजारा करती हूँ कि मेरी बेटी उन मुनाफिकों के साथ। मेरा बस नहीं चलता कि उसको मैं मैं खींच के वहां से यहाँ ले आऊं, मगर क्या करूं, उसकी बेजा जिद ने हमारे हाथ पांव बांध रखे। वो खुद को अजियत दे के हमें तकलीफ दे रही।
अच्छा मौका ढूंढा है वैसे तुमने मुलाकात का। चुपके से तुमने हमजा को बुला लिया। देखा था मैंने उसे वहां से भागते हुए, यकीनन दानिश को देख लिया होगा उसने।
दानिश आया था।
क्यों नहीं आया? मुझे तो लगता है हमारा पीछा करते करते वो वहां पहुंच गया, लेकिन तुम तो गायब हो गई थी। यकीनन हमजा से ही बातों में लगी होगी कहीं ना कहीं।
शट अप, तंग आ गई हूँ मैं तुम्हारी साजिशों से। मुझे यकीन है कि तुम्ही ने हमजा को वहां बुलाया था, उसे कैसे पता चलता कि हमारी लोकेशन क्या है?
लो भाई, हो गई हमारी एक और नेकी ज़ाया। बहन, मैंने तो तुम्हारा पर्दा रखा था। अगर बता दूं ना मैं दानिश को कि तुम वहां, छोड़ो यार।
हाँ तो तब नहीं किया तो घर जाके कर लेगा। तुम्हारे पेट में कौन सी बात है, ये जाकर बता देना सबको। जो हकीकत है मैं तो वही कहूंगी ना। मैंने किसी को नहीं बुलाया, ना मैं किसी से मिलना चाहती थी ना बात करना चाहती थी। जिसको जो समझना है वो समझे।
रोक दो भाई यहाँ साइड पे।
दिखाई जा रही, मुझे देती नहीं कुछ।
अच्छा तो है रशीद, चटनी पकड़ा।
इसे क्या हुआ?
मुझे क्या पता क्या हुआ, तुम्हारे सामने बैठी मैं तो पकौड़े खा रही हूँ।
अरे भाई मैंने तो ऐसे ही पूछ लिया था, परेशान लग रहा है, शायद तुम्हें इल्म हो इसका।
इसके सारे अते पते अब इसकी बेगम साहिबा को होते हैं, मुझे कुछ नहीं आता पता। बस शादी कर दी हमने, हो गया लड़का पराया। शादी के बाद कौन पूछता है माँ। हाय री माँ तेरी किस्मत।
अब ऐसी बात भी नहीं है, तुम्हारे सामने तो बड़े बड़ों का पित्ता पानी हो जाता है, और दानिश को तो तुमने बचपन से दबा के रखा है।
क्या कहना चाहते हो? हैं? मतलब क्या तुम्हारा खून चूसने वाली चुड़ैल हूं मैं? हैं? मैंने दानिश को दबा के रखा हुआ है, समझते क्या हो तुम?
अरे भाई गलती से सच फिसल गया था मुंह से,
मेरी प्लेट ना फिसल जाए तुम्हारी तरफ, समझे?
अब क्या जान लोगी मेरी?
रानिया के आने के बाद से पूरे घर की फिजा ही बदली हुई है। सना को देखो कैसे रानिया को बगल में दबा कर ले गई। अरे पैसे ऐंठ रहे थे क्या, डॉक्टरनी के पास उठा कर ले गई। आज पूछती हूँ मैं इसको।
अरे तू क्या वक्त तत्ते तवे पे बैठी रहती है? मैंने कह दिया तुमसे आज से कभी दानिश और रानिया की बातों में दखल मत देना, समझ गई? और अपनी दौरे ज़्यादा बेटी को भी समझा दे सना को, खबरदार उसने बेवकूफ़ी किया आइंदा से। कब तक संभालूंगी मैं? तुम लोगों का दिमाग नहीं चलता है, सारे गधे सी घर में पड़ गए।
अस्सलाम वालेकुम। अरे जल्दी आओ अम्मा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग?
क्या हो गया, क्या हो गया? अल्लाह खैर, ठीक, क्या हो गया?
एक बहुत अच्छी खबर लेकर आई हूँ मैं, आप लोग सुनेंगे ना तो आप लोग भी पागल हो जाएंगे।
है ऐसी क्या खबर ले आई? ये कहीं किसी शदीद किस्म की बीमारी में तो नहीं मुब्तला हो गई लड़की?
बड़ी बहुत बड़ी बीमारी अम्मा। अम्मा तुम दादी, अब्बा तुम दादा, और ये माँ बनने वाली है।
क्या जरूरत थी ऐसी स्पीड मारने की? अभी दिन कितने हुए शादी को?
अरे भाई ये सब मुझे नहीं पता, जो डॉक्टर ने बताया वो मैंने तुम्हें बता दिया। भाई दानिश कहाँ है, उसको बुलाओ। ये खुशी की खबर सुनने का हक सबसे पहले दानिश का है। दानिश जल्दी बाहर आओ, आप ही जाओ।
आजा दानिश, ले ले अपनी आला कारकर्दगी की सनद।
हाँ क्या हो गया है? अब कौन सा घटिया मजाक करने को रह गया? करो।
अरे भाई कोई मजाक नहीं कर रही, अब्बा हुजूर बनने वाले हो तुम तो यार। सोचो कितना फनी लगेगा ना जब तुम्हारे छोटे छोटे बच्चे तुम्हें अब्बा अब्बा डैडी डैडी करके बुलाएंगे। <laughs> कितना फनी लगेगा।